नमस्कार, मैं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। BPSC उनहत्तरवीं संयुक्त मुख्य परीक्षा का शेड्यूल जारी, Vivah Panchami आज, जाने इसका महत्व। Bihar के अस्पतालों से गायब मिले डॉक्टर तो होगी कार्रवाई। पपीता की खेती के लिए नीतीश सरकार दे रही पैंतालीस हजार रुपए। भारतीय महिला टीम ने इंग्लैंड को तीन सौ सैंतालीस रनों से हराया। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। BPSC उनहत्तरवीं संयुक्त मुख्य परीक्षा का शेड्यूल जारी। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो BPSC उनहत्तरवीं संयुक्त मुख्य परीक्षा में शामिल हो रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा एकीकृत उनहत्तरवीं संयुक्त मुख्य परीक्षा का विस्तृत शेड्यूल जारी कर दिया गया है, जिसके अनुसार परीक्षा की शुरुआत 3 जनवरी 2024 से होगी, जो कि 7 जनवरी 2024 तक आयोजित की जाएगी। वहीं इसके दो सप्ताह बाद 20 और 21 जनवरी 2024 को ऑप्शनल विषयों की परीक्षा आयोजित की जाएगी। बता दें कि 3 से 6 जनवरी तक एक ही पाली में सुबह 11 बजे से दोपहर 2 बजे तक परीक्षा आयोजित की जाएगी। वहीं 20 जनवरी को प्रथम पाली सुबह साढ़े नौ से साढ़े बारह बजे तक संबंधित ऐच्छिक विषय की परीक्षा और दूसरी पाली दोपहर 2 से शाम 5 बजे तक बाल विकास परियोजना पदाधिकारी से संबंधित एक विषय की परीक्षा आयोजित की जाएगी। इसके बाद 21 जनवरी 2024 को प्रथम पाली में वित्तीय प्रशासनिक पदाधिकारी से संबंधित एक विषय और दूसरी पाली में पुलिस उपाधीक्षक से संबंधित एक विषय की परीक्षा होगी। वहीं अभ्यर्थी जो परीक्षा से संबंधित विस्तृत जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, वह आयोग की वेबसाइट www.bpsc.bis.nic.in पर जाकर जारी किए गए शेड्यूल को देख सकते हैं। मालूम हो कि संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के जरिए 475 रिक्तियों को भरा जाना है। वहीं अगर एडमिट कार्ड की बात करें तो एडमिट कार्ड परीक्षा आरंभ होने से एक सप्ताह पहले आयोग की आधिकारिक वेबसाइट पर जारी कर दिए जाएंगे। इसके बाद अभ्यर्थी उसे ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हैं। 9 में से 3 जिलों ने नहीं दिया check post बनाने के लिए जमीन का विकल्प। प्रदेश में बढ़ते बालू के अवैध खनन और इसके परिवहन पर रोक लगाने के लिए Bihar सरकार के द्वारा 9 जिलों में check post बनाने का निर्णय लिया गया था, लेकिन 2 महीने बीत जाने के बाद भी अब तक इन 9 जिलों में से 3 जिले ऐसे हैं जिनके द्वारा check post निर्माण के लिए प्रस्तावित जमीन की सूचना Bihar सरकार के खनन एवं भूतत्व विभाग को उपलब्ध नहीं कराई गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar सरकार की ओर से जिन 9 जिलों में check post बनाने का निर्णय लिया गया है उसमें Bihar की राजधानी पटना समेत भोजपुर, नवादा, रोहतास, जमुई, औरंगाबाद, गया, कैमूर और बांका जिले शामिल हैं। लेकिन खनन निर्देशक नैयर इकबाल की अध्यक्षता में हुई बैठक में यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि अब तक Bihar की राजधानी पटना, गया और बांका जिले के द्वारा check post निर्माण के लिए विभाग को जमीन का विकल्प नहीं दिया गया है। ऐसे में इस बात पर नाराजगी जाहिर करते हुए निदेशक के द्वारा संबंधित 3 जिलों के खनिज विकास पदाधिकारी को निर्देश दिया गया है कि वे जल्द से जल्द जमीन चिन्हित कर उसका पूरा ब्यौरा विभाग को मुहैया करवाएं। मालूम हो कि निर्माण के लिए जमीन का ब्यौरा मिलने के बाद टेंडर के माध्यम से निर्माण एजेंसी का चयन किया जाएगा और कार्य प्रारंभ किया जाएगा।
BPSC कार्यालय के 100 मीटर दायरे में धारा 144 लागू। 15 जनवरी से शिक्षक भर्ती परीक्षा फेज दो की कॉपियों की जांच शुरू होने वाली है। एसएमएस को लेकर BPSC कार्यालय के 100 मीटर के दायरे में धारा 144 लागू किया गया है, ताकि कॉपियों को चेक करने के दौरान किसी प्रकार की परेशानी न हो। मालूम हो कि Bihar लोक सेवा आयोग पटना के कार्यालय में दिनांक 16 दिसंबर 2023 से दिनांक 15 जनवरी 2024 तक कार्यालय का कार्य स्वच्छ, शांतिपूर्ण एवं भयमुक्त वातावरण में संपन्न कराने के उद्देश्य से BPSC कार्यालय भवन के 100 मीटर के दायरे में धारा 144 के अंतर्गत निषेधाज्ञा लगाने का निर्णय लिया गया है। ऐसे में इतने समय तक BPSC कार्यालय में पांच या पांच से अधिक व्यक्तियों का गैर कानूनी जमावड़ा, कोई भी प्रदर्शन या जुलूस, हथियार एवं रोशनी सहित या रहित धरना, घेराव, किसी भी तरह का आग्नेय शास्त्र लेकर चलना आदि निषेध रहेगा। Vivah Panchami आज, जाने इसका महत्व। आज यानी कि 17 दिसंबर Vivah Panchami के रूप में मनाया जा रहा है। हिंदू पंचांग के अनुसार मार्ग शीर्ष माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को Vivah Panchami के नाम से जाना जाता है। इस दिन मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम और मिथिला कुमारी माता सीता का विवाह हुआ था। यही वजह है कि हर साल विवाह की वर्षगांठ के रूप में इस दिन को मनाया जाता है। मालूम हो कि शास्त्रों के अनुसार इस दिन विवाह नहीं होता है, क्योंकि इस दिन शादी विवाह करने से माता सीता और श्री राम की तरह दुखों का सामना करना पड़ सकता है। मान्यता के अनुसार इस दिन जिन लड़के या लड़कियों की शादी नहीं हुई है तो Vivah Panchami के दिन भगवान की पूजा अर्चना करके हवन कर सकते हैं। आचार्य मनोज मिश्रा के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Vivah Panchami के दिन पूजा पाठ का विशेष महत्व होता है। Bihar के अस्पतालों से गायब मिले डॉक्टर तो होगी कार्रवाई। ग्रामीण अस्पतालों की सेवाओं को सुदृढ़ किया जा सके, इसके लिए Bihar सरकार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा मुख्यालय के अधिकारियों की टीम बनाई गई है, जिनका काम अस्पतालों का औचक निरीक्षण करना होगा। बता दें कि इन मुख्यालय से अधिकारियों की टीम को यह निर्देश दिया गया है कि निरीक्षण के दौरान अगर कोई डॉक्टर अस्पताल में अनुपस्थित मिलते हैं तो उस पर तत्काल कार्रवाई सुनिश्चित की जाए। बता दें कि स्वास्थ्य विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अभी तक जिन अस्पतालों का औचक निरीक्षण किया गया है उनमें सारण और वैशाली जिला के स्वास्थ्य केंद्र, अतिरिक्त प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र शामिल हैं। वहीं इन सबके साथ साथ अधिकारियों के द्वारा अस्पतालों में दवाओं की उपलब्धता, भोजन से लेकर अन्य बिंदुओं की भी जांच की जा रही है। ऐसे में अगर निरीक्षण के दौरान कोई कमी पाई जाती है तो संबंधित अस्पताल प्रबंधन और सिविल सर्जन को आवश्यक कार्रवाई के निर्देश दिए जा रहे हैं। Kharmas की हुई शुरुआत, अब नहीं होंगे शुभ कार्य। पंचांग के अनुसार बीते दिन में Kharmas की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में मान्यता के अनुसार अब शादी विवाह जैसे कोई भी शुभ कार्य नहीं किए जाएंगे। मालूम हो कि अब अगले महीने 15 जनवरी तक सभी शुभ कार्यों को करने पर पाबंदी रहेगी। हालांकि 16 जनवरी से शादी विवाह और शुभ मांगलिक कार्य शुरू हो जाएंगे। इस बारे में आचार्य मनोज मिश्रा के द्वारा दिए गए जानकारी के अनुसार जब सूर्यदेव धनु राशि में प्रवेश करते हैं तो उसे दिन से लेकर मकर राशि में प्रवेश तक के काल को Kharmas कहते हैं।
Kharmas के दौरान श्रद्धालु तिल व गुड़ से बनी वस्तुओं, गर्म वस्त्र आदि का दान पुण्य करेंगे। उन्होंने बताया कि Kharmas के दौरान सूर्य और भगवान विष्णु की पूजा करने से लोगों को मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। वहीं जो लोग प्रतिदिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करते हैं, उनका रुका हुआ काम भी बन जाता है। पपीता की खेती के लिए नीतीश सरकार दे रही पैंतालीस हजार रुपए। अगर आप भी पपीता की खेती करना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि मुख्यमंत्री बागवानी मिशन योजना के अंतर्गत Bihar सरकार की ओर से प्रति हेक्टेयर कुल लागत साठ हजार रुपए में पचहत्तर प्रतिशत अर्थात पैंतालीस हजार रुपए प्रति हेक्टेयर अनुदान उपलब्ध करवाया जाता है। ऐसे में वो किसान जो इस योजना का लाभ पाना चाहते हैं वो विभाग के पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। लेकिन इस योजना का लाभ उठाने के लिए किसानों के पास जमीन की रसीद, किसान पंजीयन संख्या और उसका फोटो अनिवार्य रूप से होना चाहिए, जिसके बाद पहले आओ पहले पाओ प्रक्रिया अपनाते हुए प्रति हेक्टेयर पच्चीस सौ पौधे दिए जाते हैं। मालूम हो कि पौधे की कीमत विभाग द्वारा बीस रुपए निर्धारित की गई है, जिस पर साढ़े तेरह रुपए सब्सिडी दी जाती है। Sonpur मेला का बनेगा Pink book. बीजेपी सांसद राजीव प्रताप रेड्डी के द्वारा विश्व प्रसिद्ध Sonpur मेला को लेकर बताया गया है कि इस मेले को देश और दुनिया में प्रसिद्ध करने के लिए कई अहम निर्णय लिए गए हैं, जिसके तहत सबसे पहले Sonpur मेला का Pink book बनेगा। दिन में विस्तार से बताया जाएगा कि मेला कब लगेगा, कैसे लगा है, कब अवधि तक लगेगा, क्या प्रदर्शनी लगेगी, इस प्रकार से इसे देश और दुनिया से जोड़ा जाएगा। Sonpur मेले को नए परिवेश में नए रूप में दुनिया का सबसे प्रसिद्ध मेला बनाने के लिए दिशा समिति की बैठक में यह निर्णय लिया गया है। इसके साथ ही उन्होंने यह भी बताया है कि सारण पहला जिला होगा जहां बैठक में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन शामिल होंगी। ऐसे में बहुत जल्द ही निर्मला सीतारमन का यहां आगमन होगा। बीसी व ईबीसी अभ्यर्थियों के लिए BPSC का अहम नोटिस। Bihar शिक्षक भर्ती के दूसरे चरण के लिए लिखित परीक्षा पूरी हो गई है। वहीं अब Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा संविदा पर बतौर टीजीटी या लेक्चरर कार्यरत बीसी ईबीसी अभ्यर्थियों के लिए एक अहम नोटिस जारी की गई है, जिसके तहत आयोग की ओर से यह कहा गया है कि अध्यापक नियुक्ति परीक्षा के तहत पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों जो पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के तहत संविदा के आधार पर पूर्व से नियोजित स्नातक शिक्षक व्याख्याता का समतुल्य पद आधारित करते हैं, उन्हें विज्ञापन के अनुसार अधिमानता के आधार पर अंक प्राप्त करने के लिए विस्तृत विवरणी उपलब्ध करना जरूरी होगा। अगर ऐसा नहीं किया जाता है तो इन अभ्यर्थियों को अधिमानता का लाभ नहीं दिया जाएगा। बता दें कि इस काम को करने के लिए अभ्यर्थियों को 17 दिसंबर यानी कि आज से 20 दिसंबर 2023 तक का समय दिया गया है। वहीं यह काम अभ्यर्थी आयोग की वेबसाइट पर जाकर पूरा कर सकते हैं। Bodhgaya को लेकर दलाई लामा का बयान। इन दिनों बौद्ध धर्म गुरु दलाई लामा Bihar के Bodhgaya प्रवास पर हैं। ऐसे में बीते दिन वह महाबोधि मंदिर पहुंचे, जहां उन्होंने भगवान बुद्ध के दर्शन किए और साथ ही विशेष पूजा अर्चना की। बता दें कि इस दौरान बौद्ध धर्म गुरु दलाई लामा के द्वारा मीडिया से बातचीत करते हुए Bodhgaya को लेकर अपना बयान दिया गया है। उन्होंने कहा है कि Bodhgaya पावन भूमि है, जो विश्व की खास स्थल में से एक है। यहाँ बुद्ध भूमि में आने पर हर किसी को शांति मिलती है।
इस पावन भूमि में भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। यहाँ विश्व से लोग भगवान बुद्ध के दर्शन के लिए आते हैं। यहाँ सभी को शांति मिलती है। मालूम हो कि बौद्ध धर्म गुरु दलाई लामा 15 दिसंबर को Bodhgaya पहुंचे हैं और फिर बीते दिन बैटरी से चलने वाले विशेष ई रिक्शा से वे महाबोधि मंदिर पहुंचे। इसके बाद महाबोधि मंदिर के गर्भगृह में विराजमान भगवान बुद्ध की प्रतिमा के दर्शन करते हुए उन्हें नमन किया। वहीं इसके बाद महाबोधि मंदिर के परिसर में स्थित बोधि वृक्ष को भी नमन किया और ध्यान लगाए। उनकी एक झलक पाने के लिए श्रद्धालुओं की भीड़ नजर आई। हजारों की संख्या में श्रद्धालु हाथ जोड़कर खड़े दिखे। Tejashwi Yadav ने खिलाड़ियों के लिए किया बड़ा ऐलान। Bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav के द्वारा बीते दिन Bihar की राजधानी पटना में आयोजित एक कार्यक्रम में खिलाड़ियों के लिए बड़ा ऐलान किया गया है। उन्होंने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए जो मेडल लाएगा वह नौकरी पाएगा का नारा दिया। उन्होंने कहा कि Bihar को खेल के विषय में अधिक से अधिक विकास करना है और बच्चों को सिर्फ पढ़ाई लिखाई ही नहीं बल्कि खेल कूद पर भी ध्यान देना है। हमारे द्वारा एक पॉलिसी लाई गई है जिसके तहत Bihar में लोग मेडल लाकर इंस्पेक्टर और बीडीओ बना बन सकते हैं। उन्होंने कहा कि कोरोना के बाद तो और भी जरूरी हो गया है कि बच्चे खेले कूदे। खेलने से बाहर जाने से व्यक्तित्व विकास होता है। अभी ऐसे मौके पर भाग लिया करते थे। उन्होंने छात्रों से कहा कि जो पीछे रह गए वह अपने को फेल नहीं समझे। उन्हें यह समझना चाहिए कि वह सक्सेस की प्रक्रिया में शामिल हो चुके हैं। यहाँ बेरोजगारी बहुत है, डिग्री है पर नौकरी नहीं है। बेरोजगारी सबसे बड़ी बाधा है, इसलिए हम लोगों ने पॉलिसी लाया है और उसकी शुरुआत की है जिससे लोगों को नौकरियां भी मिल रही हैं। उन्होंने कहा कि सरकार के द्वारा एक लाख से अधिक शिक्षकों की नियुक्ति एक दिन में की गई है। ग्रामीण स्कूलों में भी बुनियादी सुविधाएं मुहैया करवाई जा रही हैं। मैं भी युवा हूं, Bihar के बच्चों का भविष्य बेहतर हो इसका सपना हम लोगों ने देखा है और उसे पूरा करेंगे। शराबबंदी को लेकर Jiten ram manjhi का बड़ा बयान। Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के संरक्षक Jiten ram manjhi के द्वारा Bihar में शराबबंदी को लेकर एक बड़ा बयान दिया गया है। उन्होंने कहा है कि Bihar में शराबबंदी फेल है। अगर नीतीश कुमार में थोड़ी सी भी नैतिकता बची है तो गुजरात मॉडल Bihar में लागू करें। शराबबंदी के नाम पर गरीबों को टारगेट किया जा रहा है। सत्तर प्रतिशत गरीब Bihar के विभिन्न जिलों में बंद हैं। यह लोग केस में फंसे हुए हैं। उन्होंने कहा कि गरीब लोग देसी पीते हैं तो पकड़े जाते हैं, जबकि बड़े लोग शराब पीने के बाद भी नहीं पकड़े जाते। बड़े बड़े ठेकेदार, विधायक, मंत्री, जज, कलेक्टर, एसपी, पुलिस ऑफिसर यह सभी लोग रात में शराब पीते हैं, लेकिन इन लोगों को कोई नहीं पकड़ता, सिर्फ गरीबों को ही पकड़ा जाता है। इसलिए सरकार को शराबबंदी पर समीक्षा करनी चाहिए और गुजरात से सीख लेनी चाहिए। उन्होंने कहा कि इस मामले में गरीबों पर कार्रवाई की जाती है, जबकि अमीर बच जाते हैं। सीएम नीतीश की वाराणसी रैली पर मंत्री श्रवण कुमार का बयान। 24 दिसंबर को Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की वाराणसी में होने वाली रैली को टाल दिया गया है, जिसके बाद जदयू का कहना है कि उन्हें योगी सरकार के कहने पर स्थानीय प्रशासन के द्वारा रैली की अनुमति नहीं दी गई है। वहीं अब इस पर Bihar सरकार में मंत्री एवं जदयू की यूपी इकाई के प्रभारी श्रवण कुमार के द्वारा भाजपा पर हमला बोलते हुए कहा गया कि अगर मैदान में रैली करने की परमिशन नहीं मिली है तो किसानों के खेत में जनसभा करेंगे, लेकिन कुछ भी हो जाए बनारस में सीएम नीतीश की रैली होगी। बहुत जल्द ही नीतीश कुमार रैली की तारीख की घोषणा करेंगे।
उन्होंने कहा कि प्रिंसिपल को लिखित में रैली के लिए आवेदन किया गया था और पार्टी ने जनसभा की तैयारी की शुरुआत भी शुरू कर दी थी, मगर कॉलेज प्रशासन की ओर से अंतिम समय में उन्हें रैली के लिए जगह नहीं दी गई। वहीं दूसरी तरफ कॉलेज के द्वारा जदयू के इन आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया गया है और कहा गया है कि उनकी ओर से रैली के लिए कोई भी लिखित जानकारी नहीं दी गई है। भारतीय महिला टीम ने इंग्लैंड को तीन सौ सैंतालीस रनों से हराया। मुंबई के डीवाई पाटिल स्टेडियम में भारतीय महिला क्रिकेट टीम ने इंग्लैंड विमेन टीम के खिलाफ टेस्ट मैच में शानदार प्रदर्शन करते हुए तीन सौ सैंतालीस रनों से जीत हासिल की और इतिहास रच दिया, क्योंकि यह पहली बार है कि टीम इंडिया ने टेस्ट मैच में इंग्लैंड को परास्त किया है। पहली पारी में चार सौ अट्ठाईस रन बनाने के बाद भारत ने इंग्लैंड को पहली पारी में एक सौ छत्तीस रनों पर ऑल आउट कर दिया, जिसके बाद भारतीय टीम ने दूसरी पारी में छह विकेट पर एक सौ छियासी रन बनाया। इसके परिणाम स्वरूप इंग्लैंड को जीत के लिए चार सौ उनासी रन का लक्ष्य मिला, लेकिन वह इसे पूरा करने में असमर्थ रही और उसकी पूरी टीम दूसरी पारी में एक सौ इकतीस रन पर ऑल आउट हो गई। भारत के लिए दीप्ति शर्मा ने चार, पूजा वस्त्राकार ने तीन, राजेश्वरी गायकवाड़ ने दो और रेणुका सिंह ठाकुर ने एक विकेट हासिल किया। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए हैं, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव पाँच चार रुपये और डीजल चौरानवे दशमलव तीन दो रुपये प्रति लीटर में मिल रहा। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपये और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपये प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन नौ रुपये और डीजल पंचानवे दशमलव शून्य नौ रुपये प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह चार और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपये प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह एक रुपये और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपये प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह दो रुपये प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो पाँच रुपये प्रति लीटर कीमत है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है वेद प्रकाश सिंह, नुन्नू, गोलू कुमार, गोनर शर्मा, संतोष यादव, बाबूलाल मरांडी, कुमार कौशल सिंह, अनवर करीम खान, सादुल्ला पल्लवी, रवि कुमार, सन्नी दीपक कुमार, मोहम्मद असलम, विजेंद्र सिंह, राजू यादव, मोहम्मद साकिर हुसैन, रंजीत कुमार, धीरज कुमार, ऋषिकेश शाह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में ठंड की क्या स्थिति है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।